और जिस तरह से हम आपको ये भी बता रहे हैं कि होटल में कुछी दिर में पहुंचेंगे वहाँ पर प्रधान मंत्री के स्वागत के लिए काफी संख्या में लोग वहाँ पर मौझूद हैं और इस वक्त आप देख रहे हैं प्रधान मंत्री का वहाँ पर स्वागत किया गया उनके अगवानी की गई और काफी एतिहासिक ये प्रधान मंत्री की यात्रा है अमेरिका की कई मायनों में जिस तरह से हम आपको लगातार बता रहे हैं कि अंतराश्ट्रिय योग दिवस जो प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी वहाँ पर नियॉक में पहुंचे और कुछी देर में वो अपने होटल में पहुंचेंगे वहाँ पर भी लोग मौजूद हैं और लगातार वहाँ के दिरिश्य भी हम आपको दिखा रहे हैं हमारे समादाता अशोक श्रिवास्ता और हमार माहूल होता है हाला कि इसमें कोई दौर आएंगीे बारत के प्रधान मंत्री ने जो बारत की विदेश दीती में और भारत के अंजो प्रधान मंत्रियों के दारे होло थे हैं Bowl जो फो सरीए थे अलग है कुछ खास है इसलिए क्योंकि अमेरिका में एक तो बहुत बड़ी तादात में भारत वंची रहते हैं दूसरी बड़ी बात यह है कि यहां पर जो इंडियन डायस्पोरा है वो दरसर बहुत इंपॉर्टन रोल लिभाता है यहां की राजनीती में और यहां के हर शेत का स्वागत करने के लिए तैयार ने पर वाशनक्ट पर आभी वाशन्टन तर्स कमा स्वागता हैं इस वक्ती नियॉच्वे ए और पुछिए दिखा रहे हैं हमारे वरिष्ट सहयोगी अशोग श्रीवास्ताव वाशिंग्टन में मौझूद हैं और अभी हम एक रिपोर्ट भी दिखा रहे थे किस तरह से वहां के जो अख़वार हैं उन्होंने प्रधान मंतरी की यातरा को लेकर के कितनी सकारात्मक टिपड़िया वहा को देखेंगे तो सब लोग यह बात मान रहे हैं कि यह बहुत इंपॉर्टन जो है प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी की जातरा है यह बहुत महत्पून है साथ-साथ यह सब बड़ा फोकस जो है वो यह है कि भारत और अमेरिका के संबंध जो है वो अब एक नई उचाई पर पहुँच रहे हैं और ऐसा है कि इस वक्त दोनों देशों के रहे एक विन्विन सिच्वेशन जैसी सिच्वेशन है तो इसको तमाम मीडिया के लोग देख रहे हैं और जो सुबह जो प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी का यहां पर वाल स्रीट जनरल में इंटर्व्यू छप और वालों प्रधान मंतिरा नरेंद्र मोधी ने दोनों देशों के में जो एक विश्वास का व्हरोसा बना है उसका जिक्र इस रोप में भारत जो है पहुंच करें तो यहां तक में इडीडा की बात करों यहां पर प्रादानमंतिका स्वागत करने जो यह निये कर रहा है कि भारत जो है कैसे एक विश्व की ताकत बन रहा है इसमें भारत की आर्थिक जो जो भारत में जो आर्थिक बद्लाव आए हैं भारत किस तरह से मजबूत आर्थिक शक्ति बना है आज विश्व की पांचवी सबसे बड़ी आर्थ व्यवस्ता है तो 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 मीडिय जो है इस बात को बहुत focus कर रहा है कि एक बड़ी ताकत भारत बन चुक है और अब अमेरिका जो है बिना भारत के अमेरिका की जो है निरभड़ता भारत पर बढ़ रही है क्यों उसका एक बड़ा कारण ये भी है कि अमेरिका और चीन के संबंदों में जिस तरह से लगातार तनाव आया है चीन की विस्तारवादी जो नीती है वो विश्व के तमाम देशों के लिए खत्रा बनी है इंडो पैसिफिक शेत्र में अलग तरा के चुनौतियां अलग तरा के खत्रा खड़ा हो गया है ऐसे में अमेरिका भारत को एक बड़े निकट के सहयोगी के रूप में देखता है हाला कि बड़ा सपष्ट है ये भी वाद हमको समझनी होगी कि भारत की जो विदेश नीती है और भारत की नीती हमेशा से ही रहे कि हम किसी के पिछलगउ नहीं बनेंगे हम किसी के ओपर निर्भर नहीं रहेंगे हम अपने टर्म्स कंडिशन पर जो है किसी के बात करता है इसलिए भारत का किसी के साथ किसी मुलक के साथ टकराव नहीं है हम दोस्ती बढ़ाने में यकीन रखते हैं तो इसलिए हमारा टकराव किसी से नहीं लेकिन संबंदों को जो है नेक्स अशो कहा पर आपने काफी महतुपूर्ण ये बात कही है कि भारत के सभी परेंद्र मोधी के खुद निजी तोर पर अगर हम देखें तो कई सारे ऐसे देश हैं उनके राष्टा ध्यक्षों से काफी अच्छे समन्द हैं हम मिडलिस्ट की बात करें चीन की बात करें रूस की बात करें तो इस सब के बीच क्योंकि दुनिया एक तरह से दुनिया सब आपके अपने पक्षे हैं वो ठीक है लेकिन जो तंआव इस ऒक्त उससे दुनिया निकलना भी चाह रही है जो युद्ध का तनाव है जो दूसरे तनाव है उससे दुनिया निकलना भी चाह रही है प्रधान मंत्री peachub gu い jी निकलने में भारत एक बढ़ी भूमी का निभा स सकता है देए ऑnn Rich avec ऑल अपने बहुत बात कई कि अब तर आभ कि बात करते हैं तो भरत ने दुनिया और कल यहां wash new day नी जाएगा कि हम वाशिंग्टन हो या मुंबई दिल्ली हो हर जग갔acular हम देखरें लोगों की जो जिन्दिगी है वो तनाव से बढ़ी हुई और ऐसे में इस तनाव से निकालने में योगा कित्म महत्पूर्ण हो सकता है ये बात अब दुनिया समझ रही है उसी तरह से ये जो इस वक्त युद्ध की विभीशी का जो है दुनिया इस वक्त पेस कर रही है उस दुनिया देख रही थी कि युक्रेन और रूस को लेकर भारत क्या लाइन लेता है किस तरह से भारत अपनी बात रखता है तो भारत ने एक ही बात कही थी युद्ध का समय नहीं है आप सोचिए दुनिया जैसी एक महामारी से निकली उसके बाद एक हम आर्थिक संकट के ए ऐसे समय में जबकि हम कोविड जैसे महामारी से निकले हैं लोगों के रोजगार जा रहे हैं महंगाई बढ़ रही है आर्थी की सिती अच्छी नहीं है जो एक एक आर्थी क्रूप से देखे तो एक डाउन फॉल शुरू हो रहा है कई जगा पर खास करके वेस्ट में तो ऐ ऐसे में एक एक युद्ध को दुनिया नहीं जेल सकती और यही बात प्रदानमंति नरिंद्म हो दिने कही थी कि यह युद्ध का समय नहीं है और यह बात दुनिया को समझनी है कि यह जो युद्ध का तनाव है इसको निकालने में भारत ही मददगार हो सकता है पश्चिम क के देशों में जिस तरह से जो है युद्ध को लेकर के अलग नीती होती है कि आप किसी को हतियार दे दो और किसी को आप कहो कि हां आप रही हम आपके साथ हैं लेकिन इसके इतर भारत क्या करता है भारत जो दोनों पक्ष हैं चाहिए वह आप देखिए रूस और यूकरेन को लेकर देखिए भारत ने दोनों पक्ष को लेकर एक बैलेंस नीती अपना यह और भारत ने कहा है कि भाई युद्धियक खत्म कैसे हो सकता उस पर हमें सोचना है यहां पर जब 22 तारिक को अमेरिका की अमरीकी संसर्थ में प्रदानमंती नरंद मोदी संबोदित करेंगा उ है बामंती